में हम बात करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड में आई हुई वैकेंसी के बारे में, जहां पे दोस्तों ऑल ओवर इंडिया के Candidate जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों फॉर्म को कैसे फिलअप करना है पूरा प्रोसेस जो आपको यहाँ पे हम स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो बने रहे आप हमारे साथ। अगर आप चैनल पे नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको जाना पड़ेगा यूट्यूब, वहाँ पे टाइप कीजिए being technical Indian YouTube channel दोस्तों। तो being technical Indian YouTube channel का ये लोगो है दोस्तों। यहाँ पे आपको सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकॉन दिखेगा, इसको ऑन कर लीजिए ताकि जो भी videos हम बताएं उसके अपडेट्स जो आपको मिलते रहें। इसके साथ साथ दोस्तों आप हमारे चैनल में और भी ढेर सारी वैकेंसीज का फॉर्म कैसे फिलअप करना है पा सकते हैं। तो आप जो है चैनल को जितना जल्दी हो सके सब्सक्राइब करके लाइक करके शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हम भारत हैवी इलेक्ट्रिकल यानी कि भेल में आई हुई वैकेंसी के बारे में, कैसे इसका फॉर्म फिलअप करना है। बाकी इन्फॉर्मेशन जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है। तो यहाँ पे जो है दोस्तों अगर बात की जाए तो बिल्डर पोस्ट के लिए जो है वैकेंसी आ रखी है जो आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस मांग रखा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप जो इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आपको करना क्या है, आपको ये लिंक खोलना है। लिंक खोलने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे जो है आपको क्लिक here apply का ऑप्शन जो है शो करेगा, आपको जो है उसको क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे इसको क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्राइवेसी का ऑप्शन आएगा। इसमें जो है आपसे प्राइवेसी वगैरह पूछेगा। तो आपको यहाँ पे एडवांस में जाके क्या करना है, अपने आप को यहाँ पे प्रोसीड फॉर the unsafe में क्लिक कर देना है। इसको जैसे दोस्तों आप इसको प्रोसीड टू अनसेफ पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे एक नया प्लेटफॉर्म जो है खुल के आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ये नया प्लेटफॉर्म जो है खुल चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन जो है दी गई है, आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों लास्ट डेट जो है चौदह फरवरी 2022 इसकी रखी गई है। और यहाँ पे देखिए आपका जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो पहुँच भी जाना चाहिए, जिसकी पहुँच की जो लास्ट डेट है सत्रह फरवरी 2022 रखी गई है। तो यहाँ पे देखिए रिसिप्ट है ऑनलाइन जो आपका एप्लीकेशन है वो है यहाँ पे देखिए B H E L P S W R Nagpur में जो है पहुँचना है। तो आप एक बार एड्रेस जो है नोट कर लीजिएगा। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए सबसे पहले आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है, जो लेफ्ट हैंड साइड है। इसको दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस खुल के आएगा। प्रकार जो है यहाँ पे प्लेटफॉर्म खुल चुका है। अब जो है आपको यहाँ पे सबसे पहले I accept कर लेना है। I accept करते ही दोस्तों आपके सामने फिर से एक नया प्लेटफॉर्म खुल के आएगा। तो आपको जो है यहाँ पे बहुत सारे प्लेटफॉर्म जो है खुल के आएंगे। देखिए खुल के आ चुका है। सबसे पहले पोस्ट अप्लाइड यहाँ पे पूछा हुआ है, तो कौन सी पोस्ट का अप्लाई कर रहे हैं आपको यहाँ पे एफ टी ए वेल्डर का ऑप्शन जो है शो करेगा। आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे सबमिट का बटन है, इसको आप सबमिट कर लीजिए। सबमिट करते ही दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस खुल के आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए नया प्लेटफॉर्म खुल के आया है। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना प्रेफरेंस फॉर the reason डालना है। तो यहाँ पे देखिए जो भी आपका प्रेफरेंस है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे जो है साउदर्न, वेस्टर्न और नॉर्दर्न, ईस्टर्न सब रीजन जो है आपको सेलेक्ट करना है। तो आप जो है जिसमें प्रेफरेंस देना चाहते हैं उसको आप पहले डाल दीजिए। एग्जाम्पल तौर पे मैंने यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन को पहले दिया है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे साउदर्न रीजन को दूंगा। तो आप जो अपना अकॉर्डिंग जो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इस कि आप कहाँ पर प्रेफरेंस जो है देना चाहते हैं, क्योंकि ये ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना नाम लिखना पड़ेगा, जो भी आपका नाम है अपना नाम जो है यहाँ पे टाइप कर लीजिए। टाइप करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आपसे जो है एड्रेस फॉर द कम्युनिकेशन पूछा जाता है, तो आपको अपना एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे आपको सिटी डाल देना है, जो भी आपकी सिटी आएगी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों आप जो है यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से आप जो है ईयर सेलेक्ट करके एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आप जो है मैं जो है नाइनटीन नाइन्टी सेलेक्ट करता हूँ, जो भी मेरा डेट ऑफ बर्थ है, और मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है अपना डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपको जेंडर डिफाइन करना है, जो भी आपका जेंडर है, मैरिटल स्टेटस क्या आप मैरिड हैं कि अनमैरिड है, जो भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको अपने फादर का नाम जो है लिखना पड़ेगा। इसका दोस्तों यहाँ पे जो आपको अपनी कैटेगरी मेंशन करनी पड़ेगी, जो भी आपकी कैटेगरी है। अगर आप इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में आते हो तो आप जो है येस नो में जो है जवाब देना पड़ेगा। आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। इसके बाद दोस्तों मेल आईडी पूछेगा, मेल आईडी सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आपसे रिलीजन पूछेगा, जो भी आपका रिलीजन है आप सेलेक्ट कर लीजिए। ये करने के बाद दोस्तों आपको जो है नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करिए, यहाँ पे जो है एक्स सर्विसमैन वगैरह पूछेगा, तो आप अगर हैं तो येस नो में जो है जवाब दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आप फिजिकल हैंडीकैप्ड वगैरह हैं तो आप जो है यहाँ पे ये ऑप्शन जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो नन ऑफ these करके आगे बढ़ जाइए। इसका दोस्तों आप अगर आप जम्मू कश्मीर के हैं तो आपको येस नो में जो है जवाब देना है। इसका बाद यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में दोस्तों आपको अपनी क्वालिफिकेशन लिखना है। सबसे पहले आपने क्या कर रखा है, आईटीआई कर रखा है या एनटीसी कर रखा है, जो भी आपने कर रखा है उसको आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। इसका दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना लिख देना है कौन से ट्रेड से किया हुआ है, कब मंथ, यहाँ पे मंथ पूछा है कौन से मंथ में जो है आपने किया हुआ है, और यहाँ पे जो है आपको अपना ईयर सेलेक्ट करना है कि कौन से ईयर में जो है आपने अपना आईटीआई वगैरह कंप्लीट किया हुआ है। तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल तौर पे मैंने यहाँ पे कर दिया है। यहाँ पे दोस्तों आपका इंस्टीट्यूट कॉलेज का नाम आएगा, तो आप अपने कॉलेज का नाम जो है यहाँ पे लिख सकते हैं, जो भी आपके कॉलेज का नाम हो। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे यूनिवर्सिटी पूछेगा, आपकी जो भी यूनिवर्सिटी है दोस्तों आप अपना यूनिवर्सिटी का नाम भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो मैं जो अपने यूनिवर्सिटी का नाम लिख दे रहा हूँ। इसका दोस्तों यहाँ पे कोर्स का ड्यूरेशन पूछा हुआ है, जो भी आपका ड्यूरेशन हो कोर्स का, जैसे कि एक साल दो साल जो भी है आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसका टाइप ऑफ कोर्स जो भी आपका कोर्स कोर्स है वो फुल टाइम है कि कैसा है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डाल सकते हैं। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपके मार्क मार्क्स वगैरह पूछेंगे, तो आपका जो है फर्स्ट ईयर में क्या मार्क्स थे, यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स पूछा गया, जो भी आपके मैक्सिमम मार्क्स हो और उसमें आपने कितना सिक्योर किया हुआ है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। इसी तरह दोस्तों आपको सेकेंड ईयर में जो है यहाँ पे डालना है कि सेकेंड ईयर में आपने कितने मार्क्स के एग्ज़ाम थे और आपने जो है कितने मार्क्स जो है एक्वायर किए हुए हैं। ये सब करने के बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पे टोटल मार्क्स देखेंगे तो देखिए अपने आप आपका सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगा। इसका दोस्तों यहाँ पे आईबीआर सर्टिफिकेशन डिटेल मांगा हुआ है। अब दोस्तों आईबीआर सर्टिफिकेशन नंबर वगैरह ये जब अगर आपने कर रखा है बिल्डर वगैरह से आईबीआर अगर आप जानते होंगे तो आपको जो है सर्टिफिकेट नंबर हो, वो नंबर जो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। एक सर्टिफिकेट होता है आईबीआर का, वो आपको बताना है कि किस डेट में आपने बनवाया है। और इसकी वैलिडिटी वगैरह होती है, ये जो है वेल्डिंग के लिए बेसिकली होती है। तो जो वेल्डिंग कर रखे हैं Candidate उनको मालूम होगा, और जिनके क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस दो साल का मांग रखा है तो आपको आईवीआर वगैरह होना यहाँ पे ज़रूरी है। और कौन से स्टेट से हैं, कौन सी इशूइंग अथॉरिटी वगैरह है, यहाँ पे देखिए सारे स्टेट जो है शो करेंगे, जहाँ से भी आपने कर रखा है आईवीआर का सर्टिफिकेट जो आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट है, तो आपको जो है अपना एक्सपीरियंस बताना है, जैसे कि दो साल यहाँ पे रिक्वायरमेंट है। ये सब करने के बाद दोस्तों आपको जो है अपना वर्क एक्सपीरियंस वगैरह और जहाँ पे आप एम्प्लॉयड वगैरह हैं तो आपको यहाँ पे अपनी मंथली सैलरी जो भी है यहाँ पे सारी डिटेल जो है फिलअप कर देना है। इसका दोस्तों अदर इन्फॉर्मेशन में आपको अपना रिलेशनशिप बताना है, BHEL में अगर आपका कोई है, कौन सी यूनिट में है, सारी इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पे देनी है। इसके बाद यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट में देखिए डिटेल आएगा, आप डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू या फिर क्यूआर कोड के थ्रू जो है पेमेंट करना चाहते हैं, जैसे भी पेमेंट करना चाहते हैं आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्यूआर कोड डाल दिया है तो आपको अपना रेफरेंस नंबर लिखना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपके रिलेटिव यहाँ पे रेफरेंस देना पड़ेगा अदर देन रिलेटिव के दो लोग के। ये सब देने के बाद यहाँ पे I declare करके इसको टिक करके आपको क्या करना है, नीचे देखेंगे सबमिट का बटन होगा, सबमिट एप्लीकेशन, इसको आप क्लिक कर देंगे तो आपका जो फॉर्म है दोस्तों वो सबमिट हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप जो है फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो जो है हेल्पफुल लगा है। अगर पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक और शेयर करें। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ नई वैकेंसी के साथ। बाकी वैकेंसीज की डिटेल, कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, कैसे एग्जाम की तैयारी करना है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन जो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों इसी तरह प्यार बनाए रखिए। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के बस इतना ही। Thanks for watching and listening.